महाराष्ट्र में अब कॉटन का दाम बढ़ने लगा है। राज्य की अधिकांश मंडियों में इस समय कॉटन का दाम इसके लिए तय न्यूनतम समर्थन मूल्य से ऊपर चला गया है। अकोला जिले में स्थित अकोट मंडी में तो दाम आठ हजार रुपये प्रति क्विंटल तक पहुंचने वाला है। महाराष्ट्र एग्रीकल्चरल मार्केटिंग बोर्ड के अनुसार इस मंडी में 24 मई को मीडियम रेशे वाले कॉटन का न्यूनतम दाम 7,250, अधिकतम 7,950 और औसत दाम 7,900 रुपये प्रति क्विंटल रहा, जबकि मीडियम रेशे वाले कॉटन का MSP सिर्फ 6,620 रुपये प्रति क्विंटल ही है। इसी तरह वर्धा जिले की सिंधी मंडी में कॉटन का दाम 7,625 और यहीं की पुलगांव मंडी में 7,635 रुपये प्रति क्विंटल रहा। इस समय राज्य के किसानों में इस बात की खुशी है कि इसका दाम MSP से ऊपर चला गया है, क्योंकि इसके कारण उन्हें अच्छा मुनाफा हो रहा है। खास बात यह है कि अच्छी आवक के बावजूद दाम बढ़ रहा है। अकोट मंडी में 24 मई को पूरे महाराष्ट्र का सबसे अधिक कॉटन का दाम था, जबकि आवक भी राज्य की अन्य सभी कॉटन मंडियों से अधिक थी। यहां 3130 क्विंटल कॉटन बिकने आया था। इसी तरह पुलगांव मंडी दाम के मामले में प्रदेश में दूसरे नंबर पर थी। यहां 2400 क्विंटल कपास बिकने आया था। आवक के मामले में भी यह मंडी दूसरे नंबर पर थी। यवतमाल की घाटंजी मंडी में 1800 क्विंटल कॉटन की आवक हुई और यहां पर किसानों को 7450 रुपये प्रति क्विंटल का दाम मिला। केंद्र सरकार ने 2023 से 24 के वर्तमान मार्केटिंग सीजन के लिए कॉटन का MSP मीडियम रेशे वाली किस्मों के लिए 6620 और लंबे रेशे वाली किस्मों के लिए 7020 रुपये प्रति क्विंटल तय किया हुआ है। महाराष्ट्र एग्रीकल्चरल मार्केटिंग बोर्ड के अनुसार राज्य की अधिकांश मंडियों में किसानों को इससे अधिक दाम ही मिल रहा है। हालांकि 2021 और 2022 जैसा दाम नहीं मिल रहा है। इन दोनों वर्षों में किसानों को 9000 से 12000 रुपये प्रति क्विंटल तक का दाम मिला था, लेकिन 2023 में उसमें काफ़ी गिरावट आ गई थी। अब 2024 में एक बार फिर दाम बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। बाजार जानकारों की माने तो इस साल कॉटन के उत्पादन में तेरह लाख उनचास हजार गांठ की कमी का अनुमान है। इस कमी की वजह से बाजार में दाम तेज रहने का अनुमान है। इसलिए किसानों को इस साल MSP से अधिक दाम मिल पा रहा है। वर्ष 2023 से 24 में कपास का उत्पादन 323 लाख ग्यारह हजार गांठ अनुमानित है, जबकि पिछले साल 2022 से 23 में उत्पादन 336 लाख साठ हजार गांठ था। बताया गया है कि गुलाबी सुंडी की वजह से भी कई राज्यों में कॉटन की फसल को काफी नुकसान पहुंचा है। इसलिए इस बार किसानों को कॉटन का अच्छा दाम मिलने की उम्मीद है। Bureau report, market times TV.